नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं एलर्जी होने पर ना करें इसे अनदेखा, आजमाएं ये घरेलू उपाय, तुरंत दूर हो जाएगी एलर्जी। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है वो आसानी से बीमार पड़ जाते हैं। कमजोर इम्यून सिस्टम होने पर शरीर आसानी से बैक्टीरिया की चपेट में आ जाता है और बीमार पड़ जाता है। कई बार वातावरण में मौजूद बैक्टीरिया एलर्जी का कारण भी बन जाते हैं और इन बैक्टीरिया की वजह से एलर्जी होना लाजमी है। एलर्जी होने पर शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। हालांकि बैक्टीरिया के अलावा एलर्जी होने के अन्य भी कई कारण होते हैं, जैसे किसी कीड़े के काटने से, मौसम में बदलाव होने से या कोई चीज खाने से भी एलर्जी हो जाती है। एलर्जी के लक्षण क्या हैं? एलर्जी चाहे किसी भी कारण से हो, लेकिन इसके लक्षण एक से ही होते हैं। अगर आपको हमारे द्वारा बताए गए ये लक्षण महसूस हो तो समझ लें कि आपको किसी चीज से एलर्जी हो गई है। सांस लेने में तकलीफ होना, त्वचा पर अचानक से दाने निकल आना, त्वचा पर जलन होना या खुजली होना, शरीर के हिस्सों में अचानक से सूजन आ जाना। अब हम बात करेंगे एलर्जी के प्रकार की। मौसमी एलर्जी। मौसम के बदलाव होने पर कई लोग मौसमी एलर्जी का शिकार हो जाते हैं। मौसमी एलर्जी होने पर जुकाम, खांसी, आंखों में जलन, खुजली और त्वचा लाल हो जाती है। मौसमी एलर्जी होने पर दही, चावल, चीनी का सेवन ना करें। इस एलर्जी की चपेट पर आने पर अदरक, लहसुन, नीम और तुलसी का सेवन करना आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। इन चीज़ों को खाने से एलर्जी से आराम मिल जाता है। वहीं त्वचा पर जलन होने पर बर्फ और क्रीम का इस्तेमाल करें। नाक बंद होने पर गर्म पानी से भाप लें और ठंडी चीज़ें ना खाएं। कीड़ों से होने वाली एलर्जी। कई बार कीड़े के काटने से भी एलर्जी हो जाती है और शरीर में दाने निकल आते हैं। जब कोई कीड़ा काटता है तो काटने वाले हिस्से के आसपास सूजन आ जाती है और भेद खुजली भी होती है। कीड़े की वजह से अगर आपको एलर्जी हो तो आप तुरंत त्वचा पर हल्दी रगड़ें या फिर आप पानी में घोल बनाकर हल्दी का पेस्ट लगाएं। हल्दी लगाने से एलर्जी से आराम मिल जाएगा। इसके अलावा नीम की छाल और तुलसी के रस को भी आप अपनी त्वचा पर लगाकर फायदा महसूस कर सकते हैं। कीड़े के काटने पर आमतौर पर जो एलर्जी होती है उसमें त्वचा पर दाने निकल आते हैं। दाने निकलने पर आप उन पर बर्फ लगा लें। वहीं कीड़े के काटने के तुरंत बाद साबुन से उस हिस्से को साफ कर लें जहां पर कीड़े ने काटा हो। ऐसा करने से एलर्जी को होने से रोका जा सकता है। खाने के कारण होने वाली एलर्जी। खाने के कारण होने वाली एलर्जी। खाने की वजह से भी कई बार एलर्जी हो जाती है। कुछ लोगों के शरीर को कई तरह का खाना सूट नहीं करता और जब गलती से वो खाना खा लिया जाए तो शरीर में जलन, खुजली और सूजन की शिकायत हो जाती है। इसलिए आप उस खाने से परहेज रखें जो आपके शरीर को सूट नहीं करता। वहीं खाना खाने के बाद अगर आपको एलर्जी हो जाए तो आप एक गिलास पानी में नमक डालकर पी लें। ऐसा करने से एलर्जी में आराम मिलेगा। साथ में ही हो सके तो उल्टी कर दे ताकि खाना शरीर से बाहर निकल आए।
बैक्टीरिया। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम मजबूत नहीं होता, उनको वातावरण में मौजूद बैक्टीरिया के कारण भी एलर्जी हो जाती है। इसलिए आप अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाए रखें और उन चीज़ों का सेवन करें जो इम्यून सिस्टम के लिए उत्तम मानी जाती। एलर्जी होने पर अगर शरीर को ज़्यादा तकलीफ हो तो आप उसे नज़रअंदाज ना करें, डॉक्टर से ज़रूर जांच करवाएं, क्योंकि एलर्जी कई बार घातक भी साबित हो सकती है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।